तो गाइस कैसे हो आप लोग मैं जानता हूँ यार कि मैं बहुत लेड वीडियो दा रहा हूँ वो इसलिए यार क्योंकि अभी मेरा चैनल इतना ग्रोव नहीं किया है तो अगर आप सपोर्ट करते रहोगे तो जल से जल वीडियो लाने की कोशिश करूँगा तो आपको तो य सबसे पहले तो चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए अगर सबस्क्राइब नहीं किया है और बेल निटिफिकेशन को आउन कर लिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अप्लोड करूँ तो आप उसको सबसे पहले देख पाऊ जब आप चैनल सबस्क्राइब कर देते हो या फिर वीडियो पे लाइख कर देते हो तो मेरे को मोटिवेशन मिलती है कि कुछ नई वीडियो लाओ और कुछ नए टॉपिक पर वीडियो लाओ खासकर आपके यह तो गाई इस वीडियो का मत्में भी नहीं है कि जो थम से खेलते हैं वह अच्छा नहीं के लिए वह बी ऐख ये लो पेहले थमकी टेसाडवांटेज़ेस्स कर लेते हैं थमकी डेसाडवांटेजेस्स यह होते हैं कि आप जढ़ा मूब्मेट नहीं कर सकते हैं और ज्यादा क्षेस्ट नहीं दिखा सकते गेम में और यार रियक्षिन टाइम भी थोड़ा कम होता है लेकिन अगर क्या होता है कि आप एमिंग मतलब शूट करते वक्त आप बहुत सारे मूवमेंट्स दिखा सकते हो जैसे कि ग्राउच होना जंप और पीक करना और साथ में कभी का बार स्नेक मन जाना या लेड जाना तो फ्रो इसलिए होता है ज्यादा मूवमेंट्स करने के लिए और रिएक कि दो उतना है कि फ्रोष एलिए और पाइब हुट करने होती है और प्रोऊमें एतनी पाइप्षाशップ में टेंसा या ऊचील नहीं होती है तो आश्म में बहुत लोग यारौ सीखना चाहते हैं तो यह गाइड आर्फ झाली के लिए हैं जो अभी मेद नया क्रास सींक रहें कि आपको कैसा simple close setup बनाना है और उससे practice करनी है तो चलिए चलते हैं हमारे training room में तो देखने जिस type से मैं अपना close setup simple वाला बना रहा हूं आपको वैसे ही बना ले लिए और ये ध्यान रखना जो आप close setup बना होगे वो लेयाउट 1 में ही बनाना लेयाउट 2 में बनाना है ना ही लेयाउट 3 में अब तुम बना रखी है आप वो जाके देख सकते हैं वो वीडियो आपको इस वीडियो के एंड पे मिल जाएगी तो वीडियो को पूरा देखते रहो अब देखो गाई सिंपली आपको क्या करना है जब आपका ये ग्लॉस सैट अप बन जाए तो आपको पहले तो ट्रेनिंग करनी है फ जाए अब देखो कुछ लोग सोचे हैं कि यह जो फायर का बटन है यह हम राइट पर भी रख सकते हैं तो गाइस मैंने भी एक बाट ट्राइ किया था तो प्रॉब्लम उसमें क्या रही थी कि जो डीमर गॉन से जैसे मिनी हो गई एसकेस हो गई या फिर जब हम सिंगल सकते हो पहरी बात तो यह है कि कभी भी किसी का क्लॉज सेट अप कॉपी मत किया करो अपना खुद का क्लॉज सेट अप बनाओ जिसना आप कमफर्डेबल हो कुछ गाइस कुछ बंदे यह होते हैं कि मतलब जैसे कोई प्रोप्लेयर देख लिए यूट्यूब में या फिर ग जोड़ा सा अलग मना करते हो जिसमें आपको कमफर्डेबल फील हो अब इतने एडवांस क्लॉज सेट अप से होगा देखो जब आप कभी पाइट कर रहे हो और फायर करते करते हैं आप नीचे बैड जाते हो या फिर प्राउच कर लेते हो या फिर जम करते हो तो जो सामने अपने का एम होगा वह बिल्कुल खराब हो जाएगा और यार आपको आप इजीली उसको फिनिश कर सकते हैं अब यार अपने दिमाग में कभी भी यह मत रखना कि जैसे आपको कोई फ्रेंड है तो आप क्लॉप लेयर हो तो आप प्रो हो गया और वह थम प्लेयर है तो वह नोग है ऐसा भाई कुछ भी नहीं होता है जो थंबाले वहते हो भी यार काफी बढ़िया खेलते हैं अब क्लॉप किस काम आता है यार इसलिए काम आता है ताकि आप जो अपोनेंट है उस पर एक अपना इंग का के रख सको आप क्लॉइड किस पर यूज परके यूज करना सब्सक्राइब आपको थोड़ा गेमप्ले खराब हो सकता है और यार जो आपके फ्रेंड्स हैं भी बोल सकते हैं कि वाई तूते यार पहले से बहुत बुरा खेल रहा है तो आपको वह सब क्या रहना वह सब आपको इग्णोर कर देना है और सीधे मैच में नहीं घुशना है आपको या तो आर्केट खेल देना है या तो वार खेल देना है ताकि आपकी मसल मेमोरी बन जाए यह जो कंट्रोल से कहां कहां पर रहें तो स्टाइडिंग में तो बहुत प्रब्लम होगी लेकिन जब आप क्लॉस लिजाओगे तो आपके फ्रेंड्स से वह बोलेंगे भा फॉलो करोगे तो शायद 6 दिन में क्या भाई आप तीन दिन में ही क्लॉस सीख जाओ तो आपसे विदा लेने का समय आ गया है अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो पे लाइक करो और शेयर कर दो कमेंट कर दो और सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब किया मुझे कि ज्यादा जरूरत है तो यह वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और उनसे भी बोलो कि भाई सब्सक्राइब कर दो तो इंज्वाइब करो मेरा गेम प्ले तब तक के लिए गाई बाई मैं आपसे नेक्ट वीडियो में मिलूँ जीडियो में मिलुपन करो मी नेक्ट वीडियो ंरूरत है जो कि झाल यह रागजारत है प्पटियो जök मैं माई 법 दोने दाए तो सब्सक्राइब कर दो के लिए घूदाओ कर देएब कि वीडियों। छोिएब कर दिक प्द्सक्व करे treating दो हुई कर then? झाल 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 झाल